बात करेंगे हम यहाँ पर रितु और Gaurav के बारे में। रितु ने रिसेंटली जो चीज़ें हुई हैं, यानी कि डाइवोर्स के बारे में उनकी जो चीज़ें फैली है या उनके सेपरेशन की जो चीज़ें फैली हैं, उनके बारे में रितु ने आके बात की है। ये चीज़ देखने के लिए मिल रही है कि देखिए, एक तो इंसान इस दौर से गुजर रहा है, ऊपर से सोशल मीडिया ने में उनके रिश्ते को इतना ज़्यादा जो है ख़राब कर दिया है, ये ये कहे कि बदनाम कर दिया है कि एक परफेक्ट कपल थे और दिखावा करते थे, ये करते थे, वो करते थे, कि उनको भी अब सामने आना पड़ा। पहले Gaurav आए थे, Gaurav ने बोला, जब उन्होंने बोला तो उनको इतना ज़्यादा टॉर्चर कर दिया गया। फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है कि Gaurav का तो अफेयर था, फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है कि इस बंदे में ईगो प्रॉब्लम है या कुछ भी है। ईगो प्रॉब्लम वाली और अफेयर वाले जो बंदे होते हैं, जिनके अफेयर चलते हैं बाहर या कुछ भी, वो शादी का आठ साल का इंतज़ार नहीं करते इस चीज़ों को जो है करने के लिए, ठीक है। और रितु के लिए, रितु खुद अपने वीडियो में जो डाली है उन्होंने, उसमें ये बोली है कि मैं अबला नारी नहीं हूँ, मुझे किसी आर्मी के सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। दरअसल उनके नाम से काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस आ रहे हैं, काफ़ी सारे लोग ऐसे आ गए हैं जो पहले थे ही नहीं फ्रेम में, अचानक से आए, हम रितु आर्मी है, हम रितु को इंसाफ दिलाएंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। उन लोगों के लिए रितु ने बोला, भाई मुझे तुमसे कोई इंसाफ की ज़रूरत नहीं है, मुझे ये चीज़ें सोशल मीडिया पर लानी ही नहीं है। ये बात Gaurav ने भी बोली थी कि ठीक है, हमारी पर्सनल प्रॉब्लम है, जो चीज़ें हैं पर्सनल है, हम इसको सोशल मीडिया पर नहीं लाना चाहते, बट सोशल मीडिया पर इतनी ज़्यादा गंदगी इनके नाम से कर दी है। और एक चीज़ मैं कह दूं, जो लोग कहेंगे कि आप भी वीडियो बना रही है, मेरी एक भी वीडियो में कुछ भी ऐसा नहीं है कि मैं किसी के खिलाफ बोल रही हूँ। दिखी हैं उसी के बारे में मैंने बात की है। और बात करते हुए हमेशा ये कहा है कि नेगेटिविटी ना फैलाएं, क्योंकि रिश्ता अगर सही होना भी होगा ना, लेकिन लोग नेगेटिविटी इतने फैला देते हैं, अरे ये महान है, ये बेकार है, तो वो चीज़ें ख़राब हो जाती है। जो लोग अपने मतलब राम सीता की जोड़ी जिनको बोला जाता है, मिसअंडरस्टैंडिंग सब में होती है। उनको कुछ बात बुरी लगी, उन्होंने ये डिसीज़न ले लिया, लेकिन उन्होंने किसी के सामने आके रोया तो नहीं, वो भगवान के सामने गई थी रोने के लिए। अब वो चीज़ें वायरल हो गई, बोल सकते हैं कि वो ख़राब टाइम था उनका कि एकदम से ये चीज़ें सामने आ गई हैं, तो वो चीज़ें थोड़ा सा गलत हो गई है और कुछ नहीं है। तो प्लीज़ ऐसा ना करें। हम यही उम्मीद करते हैं कि टाइम के साथ सब कुछ इनके लाइफ में सही हो जाएगा, लेकिन अगर ये सोशल मीडिया पर एक दूसरे को डिफेम नहीं करना चाहते, एक दूसरे के लिए गंदगी नहीं करना चाहते, तो ये हक किसी दूसरे को भी नहीं है। ना तो रितु को गलत बोले, ना ही Gaurav को गलत बोले। जब तक आपको सच्चाई ना पता हो, किसी पर भी ब्लेम ना लगाएं।
दोनों ही एक परफेक्ट कपल हैं और जो लड़ाई झगड़े होते हैं वो सबके बीच में होते हैं। और जो लोग इतना ज़्यादा नाम रख रहे हैं Gaurav को, Ritu को, उनके बीच में भी शायद लोग रोज़ झगड़े होते होंगे, लेकिन फिर भी इस तरीके की चीज़ें करना बंद करें। वो अब बोल चुकी है साफ कि मुझे किसी आर्मी की ज़रूरत नहीं है, तो दूसरे का नाम लेकर अपनी आर्मी चलाने वाले लोगों को यही मैं कहूँगी कि भाई ऐसा ना करें। किसी का घर अगर टूट रहा है तो उसकी सिंपैथी ना दे जब तक उनको ज़रूरत नहीं है। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी कि जब Gaurav, अभी कुछ दिन पहले Gaurav और एक और राठी हैं, ध्रुव राठी, उनके साथ में कुछ कंट्रोवर्सी हुई थी, आपको याद होगा। अगर नहीं पता तो आप मुझे बता देना, वो कंट्रोवर्सी आपको नहीं पता तो मैं उसको फुल डिटेल में बताऊंगी। अब वो जब कंट्रोवर्सी हुई, वो चीज़ें जब हुई, उसके बाद जो ध्रुव गैंग था ना वो एक्टिव हो गया Gaurav के खिलाफ में। अब वो गैंग इतनी, वो गैंग ट्विटर पर हर जगह इतनी बुरी तरीके से ट्रोल कर रहा है Gaurav को कि जिसकी अति होती है। तो प्लीज़ इन चीज़ों को समझे कि सोशल मीडिया पर किसी इंसान के खिलाफ जाने के लिए, अपने आप को सही साबित करने के लिए लोग किस हद तक गिर सकते हैं। तो यहाँ पे सीधा सीधा Gaurav को डिफेमेशन की कोशिश की जा रही है। चीज़ें, कुछ चीज़ें सामने आई है, वो चीज़ें सही है, लेकिन फिर भी जो गैंग जो एक्टिव हुआ है, जो चीज़ें एक्टिव हुई है, वो Ritu के फेवर में नहीं है, वो Ritu को सपोर्ट नहीं कर रही, वो Gaurav के अगेंस्ट है। कुछ ऐसी क्लिप्स डाल कर डाली जा रही है सोशल मीडिया पर, धीरे धीरे वो सारी क्लिप्स भी मैं शेयर करूंगी आपसे शॉर्ट्स के जरिए। ऐसी क्लिप्स डाली जा रही है जिनको काट काट के छोटा कर करके डाला जा रहा है, जिससे कि डिफेमेशन हो किसकी, Gaurav की। कुछ ऐसी क्लिप्स आ रही है Ritu की जिससे कि डिफेमेशन हो किसकी, Gaurav की, जिससे कि लोगों को ये यकीन दिला दिया जाए कि अरे भाई ये आदमी तो चीटर है, इसका तो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है। लेकिन इन चीज़ों में कोई सच्चाई नहीं है, क्योंकि Ritu ने आज ये आके क्लियर कर दिया है कि वो अभी भी Gaurav की बहुत रेस्पेक्ट करती है और उसको इस चीज़ों से इफ़ेक्ट हो रहा है। तो प्लीज़ ये चीज़ें बंद करें। जो गैंग Gaurav के खिलाफ एक्टिव हुई है, प्लीज़ उनको सपोर्ट ना करें। दूसरी चीज़ ये है कि ठीक है उनकी प्रॉब्लम है, सब वीडियोस बना रहे हैं, लेकिन बहुत से लोगों की, मोस्ट लोगों की जेन्युइन वीडियोस है, बट जो गलत क्लिप्स शेयर कर रहे हैं, गलत चीज़ों को शेयर करके गलत चीज़ें फैला रहे हैं, उनको प्लीज़ ना करें, उनको सपोर्ट ना करें। अगर आप कभी भी Gaurav या Ritu के फेवर में रहे हो तो उनके जो अगेंस्ट जो चीज़ें आ रही है, भले ही वो Ritu के हो या Gaurav के हो, उनको सपोर्ट ना करें, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ Gaurav को डिफेम करने की प्लानिंग हो रही है और कुछ भी नहीं हो रही है। तो चलिए हम करते हैं, यहाँ पर भी हो सकता है कि कोई गलत कमेंट वाले या इस तरीके के लोग आएँ, आएंगे, बहुत आएंगे, वो मुझे पता है, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप लोगों का काम यही है, आप लोगों को।